एक बहुत ही खूबसूरत परिवार जो अपनी परंपराओं और संस्कृति से आज भी वैसे ही जुड़ा है जैसे कई साल पहले हम हुआ करते थे। जेकब अपने परिवार को छोड़कर कहीं जा रहा है और हर कोई उसके जाने पर उदास है। ये शहर को देखकर ऐसा लगता है कि ये आज भी 100 साल पहले जी रहा हो। हर कोई मेहनत कर रहा है और औरतें वॉलीबॉल खेल रही हैं। पिता अपने बेटे जेकब को एक किताब देते हैं और उससे कहते हैं जब Rumspringa खत्म होगा और वो लौटेगा तो वो अपने लिए एक लड़की ढूंढकर शादी कर सकता है और तभी वो अपनी दाढ़ी भी बढ़ा सकता है। ये सुनकर जेकब बहुत खुश होता है, पर अब उसे अपने सफर Rumspringa के लिए जाना होगा। पर Rumspringa होता क्या है? तो Rumspringa में एक Amish इंसान अपने टीन एज में वो सारे गुनाह करता है जिसकी उसे आम जिंदगी में पाबंदी होती है। वो ऐसा इसलिए करता है ताकि वो समझ सके कि गुनाह से कोई भला नहीं होता और वो अपने खुदा से और करीब आ सके। जेकब पहली बार हवाई जहाज में सफर तय करता है, पर जैसे तैसे वो बर्लिन पहुंच ही जाता है, जहां वो एयरपोर्ट पर अपने अंकल का इंतजार कर रहा है। वो एक लड़की की टैक्सी में सामान रखने में मदद करता है, पर गलती से टैक्सी ड्राइवर जेकब का ही सामान अंदर रख लेता है। जब जेकब को यह पता चलता है तो वो अपना सामान लेने के लिए टैक्सी का पीछा करता है और उसी टैक्सी में बैठ जाता है जिसमें उसके अंकल उसे लेने आए थे, और वो जेकब को नहीं देख पाते। जैसे ही टैक्सी ड्राइवर को यह पता चलता है कि जेकब के पास पैसे नहीं है तो वो उसे बीच रास्ते में ही उतार देती है। वो इस अनजान शहर में बहुत ही घबराया हुआ है। तभी उसे अपने गांव की तरह दिखने वाला एक आदमी दिखता है और वो उससे मदद मांगता है, पर एल्फ उसे बताता है कि वो कोई Amish नहीं है। ये दाढ़ी और ये हुलिया तो उसने बस इसलिए लिया है क्योंकि ये उसका स्टाइल है और जेकब उसका पीछा ना करे। और तभी जेकब की एक बाइक से टक्कर हो जाती है और एल्फ उसकी मदद करता है। यहाँ हम देखते हैं कि एल्फ फ्रेया नाम की एक इन्फ्लुएंसर से बहुत प्यार करता है, पर फ्रेया बस उसके साथ टाइम पास कर रही है। एल्फ जेकब के घाव पर पट्टी लगाने में उसकी मदद करता है और कुछ देर बाद जेकब वहां से चला जाता है, पर वो इस दुनिया में बिल्कुल ही नया है। उसे कुछ समझ नहीं आता कि वो कैसे कुछ करे। वहीं घर पर एल्फ अपनी दाढ़ी काट लेता है, ये सोचकर कि इसकी अब उसे जरूरत नहीं है। जब एल्फ कुछ सामान लेने बाहर जाता है तभी वो देखता है कि कुछ बच्चे जेकब को लूट रहे हैं। वो उसे बचाकर अपने घर ले आता है और उसे कहता है कि जेकब यहाँ रह सकता है, पर उसे कुछ रूल्स फॉलो करने होंगे। जेकब बताता है कि वो सारे रूल्स फॉलो करेगा और वो तो कई रूल्स ऑलरेडी फॉलो करता है। वो सूरज उठने पर उठ जाता है, कभी शराब नहीं पीता, सिगरेट नहीं पीता, पार्टी नहीं करता और लड़कियों की तरफ नहीं देखता। जेकब इस नई जगह पर अपने आप को एडजस्ट करने की खूब कोशिश करता है। यहाँ उसके लिए सब कुछ एक जादू जैसा है। अगले दिन वो एल्फ को बताता है कि उसका बैग एक लड़की की गाड़ी में चला गया था और उसके पास बस ये कार्ड है जो उस लड़की के बैग से गिर गया था। एल्फ बताता है कि ये एक रेस्टोरेंट का लॉयल्टी कार्ड है और वो उसे वहां ले जाएगा। जेकब एल्फ की गाड़ी देखकर पागल हो जाता है। जेकब को गाड़ियों का बहुत नॉलेज और शौक है, पर उसके गांव में कोई गाड़ी नहीं है, वहां तो बस घोड़ा गाड़ी चलती है और उसके पिता उसे गाड़ी के करीब नहीं आने देते। वो चाहते हैं कि सारी दिल बहलाने वाली चीजों से जेकब दूर रहे। रेस्टोरेंट पे पहुंचने पर रेस्टोरेंट की ओनर किसी भी कस्टमर की इंफॉर्मेशन देने से मना कर देती है।
तभी एल्फ जेकब को सुझाव देता है कि वो इस रेस्टोरेंट में डिलीवरी का काम कर सकता है। एल्फ उसे अपने प्रोजेक्ट के बारे में भी बताता है कि वो एक लाइब्रेरी डिजाइन करना चाहता है जहां लोगों को ये पता चल जाए कि उन्हें कौन सी बुक पढ़नी चाहिए, क्योंकि यूजुअली लोग लाइब्रेरी में ये कंफ्यूज होते हैं कि उन्हें कौन सी बुक पढ़नी चाहिए। ये सीन से ये तो पता चल ही जाता है कि एल्फ बस एक बिगड़ा हुआ पैसे वाला इंसान नहीं है, पर उसके पास कुछ अच्छे आइडियाज भी हैं। फाइनली एक दिन डिलीवरी का काम करते हुए जेकब को वो एयरपोर्ट वाली लड़की की फोटो दिख जाती है और साथ ही अपना बैग भी, जिसमें उसकी पुश्तैनी बाइबल है। जेकब एल्फ को अपनी बाइबल के बारे में बताता है जिसके अंदर उसकी कई पीढ़ियों के नाम लिखे हुए हैं और यहाँ वो इसलिए आया है ताकि वो अपने परिवार की जड़ों से और भी करीब हो सके। और जेकब कहता है कि वो कुछ दिनों में यहाँ से चला जाएगा, पर उसके जाने से पहले एल्फ उसे दाढ़ी लगाकर एक नया लुक देता है और कहता है कि उसे जाने से पहले उसके साथ एक पार्टी करनी होगी। और वो जेकब को अपने साथ पार्टी में ले जाता है, जहां फ्रेया एल्फ को सब कुछ बताती है कि उसे अपने प्रोडक्ट के लिए एक इन्वेस्टर मिल गया है और वो उसे सबसे मिलाती है। एल्फ फ्रेजा से पूछता है कि कब वो उससे एक्चुअली में प्यार करेगी या उसके करीब होगी। फ्रेजा पहले तो कुछ समझ नहीं पाती, फिर एल्फ उसे समझाता है कि वो मोनोगमी रिलेशनशिप चाहता है। फ्रेजा एल्फ के साथ में मोनोगमी में बिलीव नहीं करना चाहती, वो उसे मना करके वहां से चली जाती है। जेकब पहली बार बियर पीता है और नशे में खूब डांस करता है। तभी उस पार्टी में ईना आ जाती है और जेकब को देखते ही पहचान लेती है और उसे कहती है कि उसे जेकब से अच्छी तरह माफी मांगनी है और वो उसे डिनर पर बुलाती है। जेकब अगले दिन एक बोर्ड पर जो जो गुनाह उसने किए हैं उन्हें लिख लेता है। जेकब ईना को अपने Rumspringa के बारे में बताता है। ईना जेकब की बातों से उसके करीब आ जाती है, पर जेकब डरकर वहां से चला जाता है कि कहीं वो कोई और गुनाह ना कर बैठे। पर जेकब को इस बात का बहुत अफसोस है। वहीं फ्रेजा एल्फ के पास वापस आ जाती है। एल्फ इस बात से बहुत खुश है और वो अगले दिन जेकब को अपनी गाड़ी चलाने देता है। जेकब जो भी अब तक एक्सपीरियंस कर रहा है उसने ऐसा पहले कभी नहीं किया। जेकब एल्फ से कहता है कि अगर वो फ्रेया से प्यार करता है तो उसे उसे बता देना चाहिए। अगर वो उसके खोने के डर से उसे नहीं बताता तो एक दिन उसके खोने पर उसे इस बात का बहुत अफसोस होगा कि उसने कभी अपने दिल की बात फ्रेया से इजहार नहीं की। एल्फ जेकब से भी यही बात कहता है कि अगर वो ईना को पसंद करता है तो उसे उसे बता देना चाहिए। जेकब कहता है कि उसके धर्म में ये हराम है अगर वो किसी बाहर की लड़की से प्यार करे। एल्फ कहता है कि उसे और ईना को जाने से पहले एक दिन फ्रेया और उसके साथ बिताना चाहिए। जेकब ईना से कहता है कि Amish कल्चर में अपने प्यार को जानने के लिए लोग वॉलीबॉल खेलते हैं। ईना इस बात से इंप्रेस हो जाती है। दोनों फ्रेया और एल्फ को एक दूसरे के साथ बिजी देखकर ईना और जेकब वहां से चले जाते हैं। जेकब और ईना एक दूसरे के काफी करीब हो जाते हैं। वहीं फ्रेया एल्फ को बताती है कि उसने अपने स्टार्टअप के इन्वेस्टर को मना कर दिया है। एल्फ फ्रेया से कहता है कि जिस तरह वो अपनी जिंदगी के गोल रोज बदलती है, उसे डर है कि कहीं एक दिन उसका दिल ना टूट जाए, क्योंकि वो उसे भी कभी भी बदल सकती है। ये सुनकर एल्फ से फ्रेया ब्रेकअप कर लेती है।
एल्फ के लिए ये सब बहुत ही मुश्किल है क्योंकि वो उससे सच्चा प्यार करता था। घर लौटने पर एल्फ को पता चलता है कि उसके पिता की डेथ हो गई है। शायद आज एल्फ का सबसे बुरा दिन है और वो जेकब को फ्यूनरल पे अपने साथ आने को कहता है। ईना जेकब को अपने आर्ट सेल पर ले जाती है। जेकब ये देखकर हैरान हो जाता है कि ईना ने उसके लिखे हुए बोर्ड को सेल पर रख दिया है। जेकब इस बात से टूट जाता है और रात को ईना के साथ ही रुक जाता है। अगले दिन वो एल्फ के पिता के फ्यूनरल में वक्त से नहीं पहुंच पाता। एल्फ इस बात से बहुत नाराज हो जाता है और कहता है कि उसे इस बात पर यकीन नहीं कि जो इंसान सारी जिंदगी सूरज उगने से पहले उठता था वो उसके पिता के फ्यूनरल के दिन सो गया। जेकब समझाने की कोशिश करता है पर एल्फ जेकब से बिल्कुल बात नहीं करना चाहता। गुस्से में आकर वो अपने ड्रीम लाइब्रेरी प्रोजेक्ट को भी तोड़ देता है और जेकब को कहता है कि वो उससे कभी नहीं मिलना चाहता। जेकब भी गुस्से में एल्फ की गाड़ी चोरी कर कर भाग जाता है। वो फाइनली अपने अंकल से मिलता है और उन्हें अपनी खानदानी बाइबल बताता है। अंकल जेकब को बताते हैं कि Rumspringa इसलिए नहीं है कि वो कुछ गुनाह करके अपनी पुरानी जिंदगी में लौट सके, बल्कि ये एक तरीका है खुद को जानने का कि वो जिंदगी से एक्चुअली में क्या चाहते हैं। उसका जवाब कोई बुक में नहीं बल्कि Rumspringa के एक्सपीरियंस में है। जेकब सब कुछ समझ जाता है और वो दौड़कर एल्फ को ढूंढने घर आता है। उसे पता चलता है कि एल्फ शहर छोड़कर जा रहा है। जेकब नहीं चाहता कि एल्फ अपने एग्जाम मिस करे और वो एयरपोर्ट दौड़ता है, पर गाड़ी का फ्यूल बीच रास्ते में ही खत्म हो जाता है। तभी जेकब को एक घोड़ा दिखाई देता है। वो किसी सिंड्रेला की स्टोरी की तरह एल्फ को ढूंढते हुए घोड़े पर एयरपोर्ट आ जाता है। वो एल्फ से कहता है कि वो बस 8 साल तक स्कूल पढ़ पाया और अगर वो शायद कुछ और पढ़ पाता तो जिंदगी में कहीं और होता, और वो ये नहीं चाहता कि एल्फ अपनी पढ़ाई को पीछे छोड़े। एल्फ आखिर में मान जाता है और अपने एग्जाम्स पूरा कर पास हो जाता है। जेकब ईना के पास वापस आ जाता है और अपने परिवार को चिट्ठी लिखकर बताता है कि वो जल्द वापस नहीं आना चाहता। उसे लगता है कि उसकी जिंदगी का मकसद यहाँ है, वो अपने आप को ढूंढना चाहता है। फाइनली इस Rumspringa पर जेकब को वो मिल गया जो वो चाहता था और यही थी उसकी कहानी अब तक।